तो कुछ दिन पेले पता चला था कि iPhone 15 लॉंच तो होगा बट थोड़ा डिले लॉंच होगा और कितना डिले लॉंच होगा ये भी बताया गया था मैंने अपने स्वर्ट वीडियो में बताया गया था कि September में ना लॉंच होकर October में लॉंच होगा लेकिन अब सवाल आता है कि September में लॉंच ना होकर आखीर October में लॉंच होगा ही क्यों और मुझे पता है आप लोग जरूर पुछोगे कि iPhone 15 October में लॉंच क्यों होगा क्योंकि भाई iPhone 15 की डिस्पले बनाने वाले अपनी अपनी जियत के साथ लॉंग ड्राइपे चले गए है खेर जोप सपाट आपको तो पता ही होगा कि मैं मज़ा करता रहता हूं और वो आपने कहावत तो सुनी होगी कि फ्लो फ्लो में निकली जाता है कि वाई उस टाइम पे असली चक्र तो यह था कि iPhone 15 की जो डिस्पले है उसमें थोड़ा डिले हो गया था बनने में लेकिन अब कहानी में इंट्रेस ला दि इवेंड होगा वो 13 सप्ट्टेमर को होने वाला है इपल पार्क में और इपल पार्क कितना बड़ा है मतलब भाई विकांट इमेजिंग जब बाहर से इतना बड़ा है तो अंदर से कितना बड़ा होगा भाई तो इस इवेंड में iPhone 15 और iPhone 15 Plus और iPhone 15 Pro Max लॉइंच किये और performance तो काफी फाडू होने वाली है तो यही थी आज की वीडियो इंफरमेशन कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना वीडियो को कर दो like चैनल को कर दो subscribe मिलते हैं अगली वीडियो में